तो दोस्तों अगर आपका phone का ही पानी में गिल कर खड़ाप हो जाता है, अगर आपको तो ठीक कर ना हो, तो यह वीडियो दिखते रहेगा, मैं आपको ती best method बताने वाला हूँ ठीक करने के, तो नमस्खार दोस्तों मेना नाम जते हैं, और आप देखें, InventorTech, तो बिलाड तो प्लीस उसे और करने की कोशिश मत कीज़िए अगर आपने किया तो चांसिस है कि आपका फोन नहीं चाल सकता है ताकि जो उसका सारा पानी है वो एवापरेट होजा है प्लीज आयरेन को यूज मत कीजेगा और यूज बिल्कुल नियू मत कीजेगा वह आपके कॉंपोनेंस को और ज्यादा जला जेते हैं तो नहीं कीजिए मत अब हीट नॉर्मल हीट होनी चाहिए और समझिए कभी निकालने की कोशिच कीजिएगा अच्छे से और सेकेंड मेथड यह है कि आपका अगर आपका फोन में रिमवेबर बैक है तो आप सब बैट्ट्रीज सिम कार्ड और एच्जी कार्ड वो सब निकाल दीए बिकॉस जितना हो सके कॉंपोनेंस प्री हो जाए उसकी मदब से क् आपके फोन में जो भी पानी है वो आप मैनुवरी सुखा सकते हैं और आप उसको मदब एक दिन के लिए नाइट मदब एक दिन के लिए राइस के अंदर रग दीजिए जिसकी मदब से क्या हैगा कि इसको एक सबीशे हीट मेलेगी और इसके साला पानी ही बाद नहीं होए तो यह ही थर्ड मेंधिट राइप तो थर्ड मेंधिट बहुत कॉंप्लिकेटव मेंधिड है मतलब आपको अपने फोन को खोलना पड़ेगा और फोलने के बाद आपको डालोडी 40 का एक लिक हो आता है तो आपको इसको हर जगह पे स्प्रे काना पड़ेगा जो आपके थोड़ तक लग देने हैं उसका इंपेक्ट यह होएगा कि इसमें जो मोईस्टर रहेंगे और जो वाटर डॉपलेश रहेंगे वह सब सूख जाएंगे वह सब निकल जाएंगे उसमें जिसकी मदद से उसमें कोई भी मोईस्टर यह सब नहीं रहेगा और फिर आप उसे जाएंगे यहां आपका कोई फ्रेंड का शॉप और जो यह सब करता हो चीजे उसके साथ जाके यह सब चीजे का प्लीज मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा थर्ड मेंठड बहुत मतलब कॉंप्लिकेटर में अगर आपके फोन को कुछ भी हो गया तो मेरी दिल्षे का तरे तो जह हैं मने मतलब दो